Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 27th of July 2021. तो गाइस आज है तारीख 27 जुलाई 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है टूनिशिया को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। कल से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में इस आर्टिकल को कवर किया जा रहा है। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर ने रेजिग्नेशन दे दिया है वहाँ के गवर्नर थावरचंद गहलोत को। अब एक तरीके से कह सकते हो वहाँ के सीएम रिजाइन कर चुके हैं। अब यहाँ पर सस्पेंस ये क्रिएट हो रहा है कि नए आने वाले सीएम हैं वो कैसे होंगे, वो कौन होने वाला है। अब देखो यहाँ पर ही छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन बताई गई है जो कि आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट इतनी देखने को नहीं मिलेगी, बट हाँ फिर भी यहाँ पर एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, अब आपको यहाँ पर देखना यह है जो ये कर्नाटका के सीएम ने रेजिग्नेशन दिया है ये कौन से आर्टिकल के बेसिस पर दिया होगा, तो वो है article 164 of the Indian constitution. इसका इस्तेमाल करके यहाँ पर जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर हैं इन्होंने रिजाइन किया है और ये रेजिग्नेशन गवर्नर को दिया है। अब देखो आने वाले टाइम पर एक नए चीफ मिनिस्टर आएंगे, वो किस बेसिस पर आएंगे, अगेन वो आर्टिकल 164 का इस्तेमाल किया जाएगा जहां पर जो गवर्नर हैं वो चूज करेंगे एक सीएम को। अब यहाँ पर आप लोगों को यह देखना है आज के टाइम पर जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर हैं इन्होंने रेजिग्नेशन दिया, तो इनके साथ जो इनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा ये भी पूरा का पूरा रिजाइन करेगा, तो यहाँ पर ये सभी लोग हट जाएंगे। अभी आने वाले टाइम पर एक नए चीफ मिनिस्टर आएंगे तो अभी आने वाले टाइम के बीच में एक गैप क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो उस टाइम पीरियड में कौन यहाँ पर होने वाला है, तो वो होगी केयर टेकर गवर्नमेंट। मतलब केयर टेकर गवर्नमेंट के अंदर अभी चीफ मिनिस्टर यही रहेंगे, जैसे ही नए चीफ मिनिस्टर आ जाएंगे और ये और इनका जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो हट जाएगा। ये सारी चीज़ें किसके थ्रू होंगी, वो होंगी article 164 of the Indian constitution. तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो है ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को इस आर्टिकल के अंदर नहीं देखने को मिलेगी, तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया ज़रूर रखना है।
उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे चर्चा हो रही है जो वेस्ट बंगाल की सरकार है उन्होंने मंडे में एक इंक्वायरी कमीशन को सेटअप किया है और उसके अंदर एक सुप्रीम कोर्ट के जज देखने को मिलेंगे मदन बी लोकुर, साथ ही साथ former chief justice of the Calcutta high court देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर कोशिश ये की जा रही है जो ये पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है इस पूरे केस को एक बार एक बार ओवरव्यू किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इनका होप यह है, खासकर जो वेस्ट बंगाल सरकार है इनका कहना यह है जो सेंट्रल है वो जल्द से जल्द एक इंक्वायरी स्टार्ट करे इस पेगासस के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर आपको मालूम होगा कि पिछले कुछ दिनों में ये पेगासस स्पाईवेयर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, क्योंकि द वायर न्यूज़ एजेंसी ने क्या किया, एक लिस्ट निकाली और उन्होंने बोला कि भारत सरकार ने इस पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है बहुत सारे जर्नलिस्ट के ऊपर, बहुत सारे जर्नलिस्ट की यहाँ पे जासूसी की गई है। स्पाई का मतलब समझ रहे होंगे जासूसी करना। तो बेसिकली यहाँ पर ये जो पेगासस है ये बेसिकली एक सॉफ्टवेयर है, मालवेयर सॉफ्टवेयर है जिसका जासूसी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे लोगों को मालूम होगा क्योंकि इस स्पाईवेयर के बारे में कल मैंने पढ़ाया था, ठीक है। आज हम लोग फिर से कवर करेंगे क्योंकि हम लोगों के साथ डेली बेसिस पर 400 से 450 लोग डेली बेसिस पर जुड़ रहे हैं, न्यू लोग, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे वापस से कवर करना ज़रूरी है, तो अगर जिस लोगों को मालूम है तो वो लोग क्या करें, एक से डेढ़ मिनट स्किप कर दें, उसके बाद आगे बढ़ें, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली ये पेगासस स्पाईवेयर है क्या, ठीक है, ताकि आप लोग जो है थोड़ा बहुत रिलेट कर सको, जो जिनको नहीं मालूम है उनको भी पता चल जाए। तो आपको ध्यान रखना है, पहले बात तो ये पेगासस एग्जैक्टली क्या होता है। तो पेगासस एक एनिमल है, एक घोड़ा है, हॉर्स है जिसके पंख होते हैं, उड़ने वाला घोड़ा आप कह सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो ये पेगासस बेसिकली एक मालवेयर स्पाईवेयर है। मालवेयर मतलब ये कंप्यूटर के अंदर जाएगा, फ़ोन के अंदर जाएगा और उसके अंदर जाकर आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो निकाल सकता है। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसमें क्या-क्या हो सकता है। उसमें आपका फ़ोन कॉल्स हो सकती हैं, ईमेल्स हो सकता है, ठीक है, जो भी डिटेल्स वगैरह है वो सारी हो सकती हैं। प्लस आपके फ़ोन का कैमरा ऑन कर सकता है, माइक ऑन कर सकता है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर कोई भी कंट्रोल पा सकता है अगर जो है किसी ने भी ये स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है तो। क्वेश्चन ये है, ये जो पेगासस स्पाईवेयर है इसको कौन सी कंट्री ने डेवलप किया है? तो इजरायली कंपनी है, एक इजरायली एनएसओ ग्रुप है, उसने यहाँ पे इसको बनाया था 2010 में। पहले ये जो स्पाईवेयर था पहले इतना खतरनाक नहीं था, क्योंकि यहाँ पे होता क्या था कि मान लो किसी व्यक्ति के फ़ोन में इस पेगासस स्पाईवेयर को भेजना है तो उसके फ़ोन में एक लिंक जाता था, अगर वो व्यक्ति उस लिंक पर क्लिक करता है तो ही जाकर ये स्पाईवेयर उसके फ़ोन में इंस्टॉल होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। मतलब वो लिंक पर नहीं क्लिक करेगा तो फिर नहीं होगा। पहले ये चीज़ थी, लेकिन यहाँ पे आज के टाइम पर ये स्पाईवेयर एक एडवांस लेवल पर जा चुका है। यहाँ पर इसको बोला जाता है ज़ीरो क्लिक अटैक, मतलब कि आपको कोई भी चीज़ क्लिक करने की ज़रूरत ही नहीं है, बस खाली इस व्यक्ति का फ़ोन नंबर होना चाहिए। इस व्यक्ति के पास अब क्या होगा, इसका फ़ोन नंबर होगा तो यहाँ पर इसके फ़ोन में एक मिस कॉल मारी जाएगी और मिस कॉल के माध्यम से जो है ये पेगासस स्पाईवेयर उसके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा। देन उसके बाद उसकी जो इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो सब एक्सट्रैक्ट की जा सकती है। तो ये होता है जीरो क्लिक अटैक। अब क्वेश्चन ये है कि टारगेट किस किस को बनाया जाता है स्पाईवेयर से? तो यहाँ पर आप देख पाओगे जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हो गए, लॉयर्स हो गए, तो दुनिया भर में इन्हीं को सबसे ज़्यादा टारगेट बनाया गया है। तो यहाँ पर ये चीज़ें मेंशन करी गई हैं। बहुत सारे इंडियन मिनिस्टर्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, ओपोजिशन लीडर्स हैं, सभी के एक तरीके से फ़ोन के अंदर ये स्पाईवेयर देखने को मिला है, इनको टारगेट बनाया गया है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो उसी के लिए यहाँ पर वेस्ट बंगाल सरकार चाहती है कि इसके ऊपर एक इंक्वायरी होनी चाहिए। उसके बाद आता है एक छोटा सा आर्टिकल, कल भी ये भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था। तो छः पुलिसमैन हैं जिनको मार दिया गया है आसाम मिजोरम बॉर्डर पर, ठीक है। आसाम और मिजोरम बॉर्डर के ऊपर काफ़ी बड़ा क्लैश क्रिएट हुआ, खासकर बॉर्डर एट जो लीलापुर है इन काचर डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर एक तरीके से पूरा का पूरा क्लैश क्रिएट हुआ है और इसके अंदर ये पूरा का पूरा इंसिडेंट हुआ है। तो एक छोटी सी न्यूज़ है यहाँ पर, ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर कुछ देखने को मिलेगा नहीं। उसके बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर आता है एक छोटा सा आर्टिकल जो कि अगेन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पर चर्चा ये हो रही है, थाने सेंचुरी को प्रपोज किया गया है as a M M R Ramsar site. अब देखो क्या है एम एम आर, क्या है, मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन। अब क्या है यहाँ पर कि इसका पहला अपना रामसर साइट आ सकता है आने वाले टाइम पर, इसको अपना एक रामसर साइट मिलेगा। और एक तरीके से कहाँ पर थाने क्रीक फ्लेमिंगो सेंचुरी यहाँ पर बोला गया है, इसको एक तरीके से रामसर साइट का एक ये दर्जा मिलने वाला है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पर फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो है रामसर साइट। इसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। पहले UPSC बहुत सारे क्वेश्चंस इस रामसर साइट के रिगार्डिंग पूछ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ ये रामसर साइट एग्जैक्टली क्या होते हैं, फिर उसके बाद इसी आर्टिकल के रिगार्डिंग आप लोगों से एक छोटा सा क्वेश्चन भी है। आर्टिकल ये आपका GS paper one plus GS paper two दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सिलेबस मैंने यहाँ पर डाल ही दिया है। अब यहाँ पे हम लोग बात करें रामसर कन्वेंशन की, तो ये रामसर साइट क्या होती है एग्जैक्टली। पहले यहाँ पे शुरुआत होती है इसकी रामसर कन्वेंशन से। देखो एक कन्वेंशन हुआ था, बहुत सारे लोग थे और यहाँ पर इस कन्वेंशन को साइन किया गया 1971 के अंदर। कहाँ पर? ईरान की सिटी। तो ये रामसर कहाँ पर है? ईरान जो है ईरान ईरान के अंदर एक शहर है रामसर, तो वहीं पर एक कन्वेंशन हुआ था, वहीं पर इसको साइन किया गया था, उसी वजह से इसको रामसर कन्वेंशन बोलते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, पहली चीज़ क्वेश्चन बने रामसर कन्वेंशन कहाँ पे साइन किया गया था, तो ईरान का एक शहर है वहाँ पर इसको साइन किया गया था। एक बहुत ही पुराना ये इंटर गवर्नमेंटल अकॉर्ड है जहाँ पर बहुत सारे लोगों ने मिलकर इसको साइन किया गया और साथ ही साथ इसको बोला जाता है कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स, ठीक है। जो वेटलैंड्स होते हैं, लेक होती हैं, झीलें होती हैं, ठीक है, जो भी वेटलैंड्स होते हैं, तो एक तरीके से इसी के ऊपर यहाँ पर बोला जाता है इसको कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स। जितने भी वेटलैंड्स होते हैं उसको यहाँ पर ये रामसर साइट का डिक्लेरेशन मिलता है, रामसर साइट का दर्जा मिलता है। अब देखो यहाँ पर वेटलैंड्स मैंने आपको बता दिया, जो झील हो गई, लेक हो गई, ये सारी चीज़ें होती हैं जो भी। अब यहाँ पर क्या है ना कि जो ये रामसर साइट है, अगर किसी को बोल दिया गया तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर उसको फ़ायदा क्या होगा। इसका एम ये है कि उस बेसिकली जो वेटलैंड है जिसको रामसर साइट का दर्जा दिया गया है उसको मेंटेन किया जाएगा, इंटरनेशनल लेवल पर जाना जाएगा, ठीक है, उसकी इंपॉर्टेंस काफ़ी बढ़ जाएगी, उसको कंजर्वेट किया जाएगा, एक तरीके से उसकी पूरी की पूरी मेंटेनेंस रखी जाएगी। तो ये सारा यहाँ पर काम होता है, ठीक है। तो एक तरीके से जो वेटलैंड है उसको डिक्लेयर किया जाता है एज अ रामसर साइट ताकि उसको प्रोटेक्शन मिल सके, और कुछ गाइडलाइंस वगैरह होती हैं ताकि उसको उस गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए उस पर्टिकुलर वेटलैंड को पूरी तरह से प्रोटेक्शन प्राप्त हो। तो ये सारी चीज़ देखने को मिलती है। तो रामसर साइट के बारे में आपको समझना है। और उसके बाद क्वेश्चन ये है कि भारत के अंदर आज के टाइम पर कितनी रामसर साइट हैं, वो ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन बताना, एक इंपॉर्टेंट ये चीज़ है।
देन आगे बढ़ते हैं। ये जो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है मैं आप लोग को एक्स्ट्रा प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो खाली न्यूज़पेपर पढ़ने से काम नहीं चलेगा, आपने करंट अफेयर कवर करना है, लेकिन करंट अफेयर में यहाँ पर जैसे आपने रामसर साइट पढ़ लिया है कि हाँ महाराष्ट्र के अंदर बोला जा रहा है एक रामसर साइट मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको समझना होगा ये रामसर साइट एग्जैक्टली क्या होती है, ठीक है, इंडिया के अंदर कितनी है, तो इसको हर तरीके से आपको हिट करना होगा आर्टिकल को। अब यहाँ पर एक आर्टिकल ये दे रखा है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। देखो जहाँ जहाँ मतलब ज़्यादा कुछ नहीं होगा मैं वहाँ पर बता देता हूँ, जो इंपॉर्टेंट होता है वहाँ पर मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहाँ पर प्रोवाइड करवा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे चर्चा ये हो रही है कि जो यूपी है उसको अपना बिगेस्ट चंक मिला है क्लीन गंगा फंड्स का। देखो गंगा को साफ़ करने के लिए, गंगा नदी के लिए साफ़ करने के लिए फंड्स प्रोवाइड करवाए गए। अब जो वो पैसा है उसमें से लगभग आप कह सकते हो जो 3,535 करोड़ रुपए हैं ये प्रोवाइड करवाए गए हैं उत्तर प्रदेश को। तो उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा पैसा मिला है कि यहाँ पे गंगा रिवर को साफ़ किया जाएगा। उसके साथ यहाँ पर आप कह सकते हो उत्तर प्रदेश के पास हो गया, बिहार हो गया, बंगाल हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो इन सभी एरियाज़ को जो है पैसा प्रोवाइड किया गया है। उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा मिला है, उसके बाद बिहार को दो करोड़ के आसपास मिला है, ठीक है, सॉरी दो हज़ार करोड़ के आसपास, फिर उसके बाद उत्तराखंड को एक हज़ार करोड़ के आसपास, बंगाल को एक हज़ार करोड़ के आसपास, तो इतना पैसा प्रोवाइड किया गया है ताकि जो है गंगा को हम लोग साफ़ कर सकें। ये सब किसके अंडर में किया जा रहा है, जो national mission for clean Ganga है उसके अंडर में। ओके, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है पेज नंबर नाइन के ऊपर एक आर्टिकल है, जो ममता बनर्जी हैं वो दिल्ली के अंदर हैं। अब यहाँ पर पाँच दिन की विजिट पर हैं। अब ये जो पाँच दिन की विजिट पर हैं, आज ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलेंगी, उनके साथ मीटिंग होगी और उसके बाद देखेंगे आज के टाइम पर क्या चर्चा होने वाली है। तो शाम चार बजे इनकी मीटिंग होगी। उसके बाद यहाँ पे बोला यह जा रहा है आर्टिकल के अंदर कि ये बहुत सारे मुद्दे उठाने वाली हैं, खासकर सबसे प्रायोरिटी के ऊपर मुद्दा रखा गया है पेगासस स्पाईवेयर का, ठीक है। ये जो पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, मैंने आपको समझा दिया ये क्या है। तो इसके ऊपर सबसे ज़्यादा चर्चा होने वाली है कि यहाँ पर एग्जैक्टली क्या है ये, इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। तो उसके ऊपर यहाँ पर थोड़े बहुत हम लोग को इनकी आपस में बातचीत देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद बहुत सारा पॉलिटिकल सिनेरियो है जो कि हमारे लिए एग्जाम के लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, देन उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, जो हमारे प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद जी, इन्होंने एक तरीके से जो भी हमारे मार्टियर्स थे, कौन किसमें जो कारगिल वॉर हुआ था उसके अंदर जो भी हमारे जवान थे वो शहीद हुए थे, जो भी वीरगति को प्राप्त हुए थे, उनको एक तरीके से आप कह सकते हो कि यहाँ पर ट्रिब्यूट पे किया है हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने, इन्होंने यहाँ पर श्रद्धांजलि पे करी है। तो उसी को लेकर यहाँ पर एक पिक्चर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे क्या है ना कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो क्या है, सबसे पहली बात आपको ध्यान ये देना है कि ये जो कारगिल वॉर है ये एक तरीके से 26 जुलाई को एंड हो गया था, 26 जुलाई को, 26 जुलाई 1999 में, ठीक है, जो हमारी सोल्जर्स उन्होंने पूरी तरह से विक्ट्री कर ली थी, यहाँ पे विक्ट्री प्राप्त कर ली थी। अब क्या है कि अभी जो अभी 26 जुलाई निकला है, कल 26 जुलाई था, तो कल हमने कारगिल वॉर एक तरीके से सॉरी कारगिल विजय दिवस मनाया है, उसकी बाईसवीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी है। अब एक चीज़ ये भी है कि कारगिल वॉर क्या है एग्जैक्टली। कल मैंने डिटेल में समझाया था कारगिल वॉर, और कारगिल वॉर के जो नोट्स हैं ये काफ़ी लंबा टॉपिक है, काफ़ी देर लगी थी, तो इस वजह से यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा। कल वाला ज़रूर वीडियो देख लेना अगर कारगिल वॉर के बारे में समझना है। और मैंने जो है इसके रिगार्डिंग जो नोट्स हैं, शॉर्ट नोट्स हैं, वो कारगिल वॉर के वो टेलीग्राम पर सेंड कर दिए हैं, तो वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हो। तो इसी अवसर पर हमारे जो प्रेसिडेंट है इन्होंने श्रद्धांजलि पे करी है हमारे सोल्जर्स को जो भी शहीद हुए थे इस कारगिल वॉर के अंदर। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पर आप भी देख पाओगे काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस आर्टिकल के अंदर। तो इंडिया आज के टाइम पर एंगेज कर रहा है बहुत सारे स्टेक होल्डर्स है अफगानिस्तान में, उसके अंदर एक तरीके से आप कह सकते हो बहुत सारे तालिबान के पार्ट से जो है यहाँ पर एंगेजमेंट हो रहा है, ताकि जो है हम लोग वहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर थोड़ा सा पीस क्रिएट कर सकें, शांति बना सकें। आज आप लोगों को जो है अफगानिस्तान का पूरा का पूरा सिनेरियो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। एडिटोरियल पर एक आर्टिकल आया है जहाँ पर मैं नाइन इलेवन अटैक के बारे में बताऊंगा, ठीक है। पूरा पूरा हिस्ट्री कवर करने वाला हूँ कि यूएसए किस प्रकार से यहाँ पर पहुँचा है अफगानिस्तान के अंदर, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या सिनेरियो क्रिएट हुआ है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आपको जानने को मिलने वाली हैं आज के एडिटोरियल सेक्शन पर, ठीक है। तो तब के लिए वेट करो और वीडियो को ज़रूर लाइक करना। कल आपने मैंने कहा था वीडियो को लाइक करना, तो बहुत ज़्यादा लाइक आए इस वीडियो के ऊपर, लगभग बारह सौ तेरह सौ के आसपास आए थे। क्योंकि होता क्या है वीडियो पे व्यूज़ तो बहुत हो जाते हैं, ठीक है, बारह तेरह हज़ार के आसपास यहाँ पर डेली बेसिस पर लोग ये द हिंदू का वीडियो देखते हैं, लेकिन यहाँ पर वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। वीडियो को लाइक कर दो और मोटिवेशन मिलेगा, और इससे वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा लोगों के पास रीच होता है, तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ओके, नाउ यहाँ पर इस आर्टिकल में हम लोग बात करते हैं तो देखो अभी हो क्या रहा है, जो यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंथनी ब्लिंकन, ये भी विजिट पर है। अब इनके साथ हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ चर्चा भी हो रही है। अब आपस में ये लोग मीटिंग कर रहे हैं। अब देखो आपस में मीटिंग कर रहे हैं, वो क्या डिस्कशन करेंगे वो हम बाद में बात करते हैं। पहले यहाँ पे बात करते हैं ये कि इंडिया जो है आज के टाइम पर पूरी तरह से कोशिश ये कर रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर किसी ना किसी तरीके से पीस क्रिएट हो जाए, क्योंकि वहाँ पे बवाल काफ़ी मच चुका है। बहुत सारे एरियाज है जो कि तालिबान कैप्चर कर चुका है, तो वहाँ पे कोशिश यही है कि हम लोग जो है शांति को बना सकें। उसके बाद अभी आज के टाइम पर बात करें तो यूएस जो है साथ ही साथ और जो इंडिया है वो आपस में बातचीत करेंगे, जो मीटिंग चलेगी, और उसमें यहाँ पर कोशिश ये रहने वाली है कि ये जो अफगानिस्तान है इसके अंदर कैसे पीस मेंटेन करा जा सकता है। वापस से वही वाली बात यहाँ पर आ गई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और भी चीज़ों के ऊपर फोकस ये करने वाले हैं इंडिया और जो है यूएसए, वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो टेररिज्म देखने को मिलता है उसके रिगार्डिंग पाकिस्तान के ऊपर और ज़्यादा प्रेशर डालना चाहिए, ठीक है। तो इसके ऊपर यहाँ पर आप देख पाओगे ये चर्चा होने वाला है दोनों के बीच में। उसी के साथ जो है तालिबान को लेकर चर्चा होने वाली है दोनों के बीच में, जो इंडिया और यूएसए होंगे। देन उसके बाद आपको मालूम होगा अभी हाल ही में जो है एक क्वाड बनाया गया है, एक नया क्वाड है जिसके अंदर यूएस है, उज़्बेकिस्तान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है। इसको लेकर, इसकी कनेक्टिविटी को लेकर चर्चा होने वाली है। तो अब हम लोग बात ये करेंगे जैसे जैसे मीटिंग होगी, जैसे जैसे यहाँ पर आपस में कुछ बातचीत होती है, तो उसके बाद और भी बहुत सारे आर्टिकल्स आएंगे, तो हम लोग उसके बारे में डे टू डे डिस्कस करते रहेंगे क्या क्या एग्जैक्टली यहाँ पर बातचीत हुई है।
उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर चर्चा ये हो रही है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर आपको लैंडस्लाइड देखने को मिलेगा और इन लैंडस्लाइड की वजह से जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई है, बहुत सारे लोगों की जान जा चुकी है यहाँ पर। उसके पीछे का रीज़न ये बताया जा रहा है, देखो कंस्ट्रक्शन काफ़ी भर, भर, भरपूर मात्रा में चल रहा था, कंस्ट्रक्शन के साथ साथ डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलेगा। अब ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कंस्ट्रक्शन हो रहा है और ये सारी चीज़ें जब क्रिएट हो रही है वहाँ का वेजिटेशन खत्म होगा तो इसकी वजह से लैंडस्लाइड देखने को मिल ही जाता है। तो कहीं ना कहीं ये ह्यूमन एक्टिविटी के अंदर आता है जिसकी वजह से लैंडस्लाइड आज के टाइम पर क्रिएट हो रहा है। और बहुत सारे एरियाज़ के अंदर जैसे महाराष्ट्र के अंदर भी लैंडस्लाइड हुआ है, लेकिन वहाँ पर रीज़न यह है कि बारिश की वजह से ये लैंडस्लाइड देखने को मिला है। अभी यहाँ पर यह आर्टिकल आपको एडिटोरियल सेक्शन पर भी देखने को मिलेगा। मैं वहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें अलग से कवर करने वाला हूँ जो कि हमारे एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। तो यहाँ पर भी कवर करें फिर वहाँ पर भी कवर करें तो टाइम वेस्ट होगा। इस आर्टिकल को मैं वहीं पर कवर करूँगा एडिटोरियल सेक्शन पर। ओके, देन उसके बाद यहाँ पर आर्टिकल ये आ रहा है कि देखो जो भी हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, मॉन्यूमेंट से हम लोग क्या करते हैं, कमाई करते हैं, ठीक है। मॉन्यूमेंट से रेवेन्यू जनरेट होता है, ऑब्वियसली बात है, चाहे वो ताजमहल हो गया, इंडिया गेट हो गया, कोई भी मॉन्यूमेंट हो गया, ठीक है। तो क्या है, लोग वहाँ पर जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, टिकट कटा रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, जो मॉन्यूमेंट्स है वो कहीं ना कहीं रेवेन्यू जनरेट करके दे रहे हैं। अब क्या है, वो जो रेवेन्यू है वो काफ़ी हद तक कम हो चुका है इस लॉकडाउन की वजह से, इस कोविड की वजह से। उसी के बारे में चीज़ें बताई गई हैं। जो टिकट सेल्स हैं वो काफ़ी कम हो चुका है। अगर मैं डेटा बताऊँ ना तो 2019-20 के अंदर जो रेवेन्यू जनरेट हुआ था मॉन्यूमेंट विजिट करने के बाद वो हुआ था 336 करोड़। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 2020-21 की तो हुआ है 40 करोड़। मतलब डिफरेंस आप देख रहे होंगे, डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो चुका है। यानी कि ये आज के टाइम पर सबसे बड़ा क्राइसिस यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। और ये इसके पीछे का रीज़न वही है कोविड नाइन्टीन और लॉकडाउन, जिसकी वजह से यहाँ पर जो रेवेन्यू जनरेशन है, जो रेवेन्यू आ रहा था मॉन्यूमेंट से, वो भी डाउन हो चुका है। अब इस आर्टिकल को आप लोग एक जगह जहाँ पर भी आपने नोट्स बना रखे हो कि कोविड का क्या इंपैक्ट पड़ा है इंडियन इकॉनमी के ऊपर, इंडियन सिनेरियो के ऊपर, वहाँ पर एक पॉइंट बस ऐड कर सकते हो। ज़्यादा यहाँ पर कुछ देखने की बात नहीं है, सिर्फ आप एक पॉइंट ऐड कर सकते हो। मतलब एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर आप इसको ध्यान रखने रख सकते हो। ज़्यादा यहाँ पर कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन बन जाएगा, पर्टिकुलर क्वेश्चन बन जाएगा, तो ऐसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। उसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 11 के ऊपर आएंगे, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल है टूनिशिया के, मैंने आपको बोला है टूनिशिया को मैप में देखना है। टूनिशिया के अंदर बहुत ज़्यादा बवाल चल रहा है। टूनिशिया के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने जो एक तरीके से जो सरकार है उसको बर्खास्त कर दिया है वहाँ पर, उसकी वजह से यहाँ पे चर्चा में देखने को मिलेगा। अब सरकार को बर्खास्त कर दिया है, ऐसा क्यों? क्योंकि वहाँ पर हुआ क्या है कि जो भी एक तरीके से आप कह सकते हो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हो गए, ठीक है, वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर हो गए, बोला यह जा रहा है कि इन्होंने अच्छे से कोविड को मैनेज नहीं किया है, कोविड का मिसमैनेजमेंट देखने को मिला है। लोग जो है भारी भरकम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि हुआ क्या, अभी ईद सेलिब्रेट करी गई, ईद के बाद वहाँ की सरकार ने बोला यह था कि वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जाएगा, लोग इकट्ठे हो गए वैक्सीन लगवाने के लिए, वैक्सीन वहाँ पर थी नहीं। अब वैक्सीन नहीं थी उसकी वजह से जो है वहाँ पर हिंसा भी क्रिएट हो गई, अब बवाल क्रिएट हुआ, तो उसके बाद आप कह सकते हो ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। और जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने यहाँ पर यह बोला कि जो ये प्राइम मिनिस्टर हो गए या फिर जो हेल्थ मिनिस्टर हो गए, जो भी वहाँ की सरकार है उसको हम लोग बर्खास्त कर देंगे, और सरकार को बर्खास्त कर दिया गया है, उसको डाउन कर दिया गया है।
अब 30 दिन के लिए यहाँ पर इसको डाउन किया गया है और बोला यह जा रहा है आने वाले टाइम पे इसको एक्सटेंड करने की ज़रूरत होगी। वहाँ के पार्लियामेंट को भी डाउन कर दिया गया है, एक तरीके से बंद कर दिया गया है 30 दिन के लिए। आने वाले टाइम पर अगर इसको एक्सटेंड करना होगा तो डेफिनेटली यहाँ पे एक्सटेंड किया जाएगा। एक टाइप का जैसा आप समझते होंगे जो कू होता है ना, कू जिसको हम लोग कू डिटैट बोलते हैं, मतलब कि जो तख्ता पलट होता है, उसी प्रकार की चीज़ यहाँ पर देखने को मिली है। रीज़न मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ये कोविड का मिसमैनेजमेंट हुआ है, ठीक है। अब मैं आपको टू द पॉइंट बताऊँ ये एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो प्रेसिडेंट ने यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर को क्यों किया, तो यहाँ पे देखो मैं आपको बताता हूँ। एक तरफ यहाँ पे प्रेसिडेंट है, दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर है, और उसके बाद हेल्थ मिनिस्टर है। हुआ क्या था, इस कोविड के मिसमैनेजमेंट को लेकर जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने हेल्थ मिनिस्टर को यहाँ पर हटाया, हेल्थ मिनिस्टर को हटाया। अब जो हेल्थ मिनिस्टर हैं ये एक तरीके से करीबी हैं किसके, वहाँ के प्रेसिडेंट के। अब यहाँ पर क्या करा इन्होंने, हेल्थ मिनिस्टर को हटाया और हेल्थ मिनिस्टर जो है करीबी है प्रेसिडेंट के, तो प्रेसिडेंट ने क्या कर दिया, प्राइम मिनिस्टर को हटा दिया, वहाँ की सरकारी बर्खास्त कर दी। कह रही एक की गलती नहीं है, यहाँ पर सबकी गलती है, ठीक है। कोविड जो मिसमैनेज हुआ है वो पूरी पूरी सरकार की तरफ से हुआ है। तो यहाँ पर क्या है कि इसी को लेकर सरकार को बर्खास्त किया गया है, तो बवाल चल रहा है, प्रोटेस्ट चल रहा है, तो ये आप लोग यहाँ का सिनेरियो देख पाओगे। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की, तो अफगान कॉन्फ्लिक्ट के बारे में चर्चा हो रही है। अफगान कॉन्फ्लिक्ट का एक बहुत ही बुरा इंपैक्ट पड़ा है आज के टाइम पर। लगभग 1600 जो उनसठ सिविलियंस हैं वो मार दिए गए हैं। उसके बाद लगभग तीन हज़ार दो सौ चौपन जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा घायल हैं। अगर हम लोग बात करें 2021 के फर्स्ट हाफ में, ऐसा यहाँ पर यूएन रिपोर्ट बोलता है। अब ये सब हुआ है वहाँ पर जो तालिबान का कंट्रोल हो रहा है उसी वजह से ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। मैंने जैसे बताया एडिटोरियल सेक्शन पर ये आर्टिकल आया है। एडिटोरियल पर आज आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाने वाली हैं, ये तालिबान के अंदर क्राइसिस शुरू कैसे हुए हैं और यहाँ पर ये यूएस का सेंटर हुआ, मतलब ए टू जेड इसकी हिस्ट्री यहाँ पर कवर करने वाला हूँ, तो आगे तक बने रहना। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की, तो यहाँ पर क्या है, देखो कौन से बहुत सारे एरियाज है जो सदर्न यूरोप है वो आज के टाइम पर जंगलों की आग से लड़ रहा है, नदर्न यूरोप है वो यहाँ पे बाढ़ से लड़ रहा है, यानी कि कहीं पर फ्लड्स देखने को मिल रहे हैं, कहीं पर फायर है, कहीं पर गर्मी ज़्यादा है, कहीं पर ठंड ज़्यादा पड़ रही है। पूरा का पूरा सिनेरियो पूरे दुनिया भर में देखने को मिल रहा है। कहीं ना कहीं ह्यूमन एक्टिविटी यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व देखने को मिलेगी। तो इटली के अंदर यहाँ पर जंगलों के अंदर आग लगी है, तो जो फ्रांस, ग्रीक और ये सब हैं इन्होंने अपने एयरक्राफ्ट भेज दिए हैं ताकि जो है इटली फायर्स को टैकल किया जा सके, उसके बारे में चीज़ें बताई गई। देन उसके बाद बहुत सारे एरियाज़ है जहाँ पर बाढ़ आई हुई है, तो उन बाढ़ को भी टैकल करने के लिए सभी लोग लगे पड़े हैं। तो ऐसा सिनेरियो दुनिया भर में आपको देखने को मिल जाएगा, प्लस कोविड इसके ऊपर सबसे बड़ा आपको हावी देखने को मिल ही जाएगा। उसके बाद बात करते हैं पेज नंबर 12 की, दैट इज़ बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो यहाँ पे चर्चा हो रही है जो कमोडिटी प्राइसेस हैं उनको उनके अंदर बूस्टअप देखने को मिला है, यानी कि जो कमोडिटी के प्राइसेस हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ाए गए हैं। अब इससे क्या हुआ है, जो हमारा इंडियन एक्सपोर्ट सेक्टर है उसकी वैल्यू भी काफ़ी हद तक आपको इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएगी। और मैंने आपको बताया था पिछले कुछ दिनों में हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहाँ पे बोला यह जा रहा था भारत का जो एक्सपोर्टिंग है वो काफ़ी अच्छे से ग्रो होना चालू हो चुका है, काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने पकड़ पकड़ ली है।
और इसके अंदर कमोडिटी के जो हाई प्राइसेस है उसकी वजह से जो भारत की एक्सपोर्ट वैल्यू है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है और ज़्यादा कुछ भी नहीं है। ओके, नाउ अब चलते हैं हम लोग एडिटोरियल सेक्शन पर, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। आज के एडिटोरियल्स में कोई भी इतना इंपॉर्टेंट एडिटोरियल नहीं देखने को मिलेगा। एक एडिटोरियल ये है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम लोग अफगानिस्तान क्राइसिस को कवर करेंगे, 9/11 अटैक पढ़ेंगे, ये क्या था, तो इस आर्टिकल में हम लोग ये सारी चीज़ें जानेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल हम लोग यहाँ पर ये वाला कवर करने वाला है, हिमाचल प्रदेश के अंदर आज के टाइम पर क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद कोई भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, एक आर्टिकल ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में अभी आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग शुरुआत करते हैं अपने इस वाले आर्टिकल से। तो देखो हुआ क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि अफगानिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है। वहाँ पे जो तालिबान वगैरह है उसने चीज़ों के ऊपर कैप्चरिंग कर रखी है। अब हम लोग समझते हैं ये सब स्टार्ट कहाँ से होता है। यह आर्टिकल आपका GS paper two India and its neighbourhood के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में यूएस ट्रूप्स हैं, ठीक है, यहाँ पे यूएस के जवान हैं जो कि एक तरीके से विड्रॉ कर रहे हैं। कहाँ से? अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान से निकलते हुए नजर आ रहे हैं। अभी जानेंगे हम लोग अफगानिस्तान के अंदर ये यूएस के ट्रूप्स पहुँचे क्यों हैं। तो लगभग 20 साल तक यहाँ पे सर्व किया, 20 साल से लंबी लड़ाई लड़ रहे हैं ये यूएस के जो ट्रूप्स हैं यहाँ पर। और फिर उसके बाद आज के टाइम पर ये इनका विड्रॉवल देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको पहले बैकग्राउंड समझना है। देखो बैकग्राउंड के अंदर 11 सितंबर 2001 की बात है। तो 11 सितंबर 2001 को एक अमेरिका के अंदर टेररिस्ट अटैक हुआ था, जो कि आपको थंबनेल में दिख रहा है ना, जो साइड में बिल्डिंग है, बिल्डिंग के आर पार यहाँ पे प्लेन निकल गया था, ठीक है, यहाँ से प्लेन निकाल दिया गया आर पार। तो एक टेररिस्ट अटैक देखने को मिला था, कब? 11 सितंबर 2001 में, ठीक है। अब दो ग्यारह सितंबर 2001 में जब ये अटैक हुआ, इसी प्रकार से इसी वजह से इसको 9/11 अटैक बोला जाता है। पहली चीज़ नोट डाउन करने वाली, जिन लोगों को नहीं मालूम है, बहुत सारे लोगों को पूरी कहानी मालूम है, ठीक है, काफ़ी बार मैं इसके बारे में बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे जिनको नहीं मालूम है तो ध्यान रखना है, इसी इसी वजह से जो है इसको 9/11 अटैक बोला जाता है। अब यहाँ पर जो अमेरिका के अंदर ये टेररिस्ट अटैक हुआ, इसकी वजह से लगभग 3000 लोग मारे गए। अब क्या हुआ, जब इन्होंने इन्वेस्टिगेशन बैठाई कि हाँ भाई ये अटैक किसने किया है, उस समय जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे, इन्होंने बोला इन्वेस्टिगेशन बैठनी चाहिए, पता चलना चाहिए अटैक करा किसने है, और भी उस टाइम पर अमेरिका पे अटैक। तो पता ये चलता है कि जो ओसामा बिन लादेन है, ओसामा बिन लादेन कौन है, पिक्चर आप लोगों ने देखा होगा थंबनेल में साइड में जो पिक्चर है वो ओसामा बिन लादेन का है। तो ये जो ओसामा बिन लादेन है ये एक टेररिस्ट ग्रुप का हेड था, अलकायदा ग्रुप का हेड था। अब एक तरीके से यहाँ पर इसको आइडेंटिफाई किया गया कि हाँ भाई यही रिस्पॉन्सिबल है इस अटैक के पीछे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, अब जब ये रिस्पॉन्सिबल है तो यूएस ऐसे छोड़ थोड़ी ना देता। अब ये ओसामा बिन लादेन और जो ये अलकायदा ग्रुप है कहाँ पे बैठे पड़े थे, ये सब बैठे पड़े थे अफगानिस्तान के अंदर। अब रोल आ गया है अफगानिस्तान का, ध्यान रखना। अफगानिस्तान के अंदर उस समय किसका रूल था, उस समय तालिबान का रूल था, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर आप कह सकते हो जो कि जगहों को कब जगहों पर कब्जा कर रहा है। उस समय तालिबान का रूल था अफगानिस्तान के ऊपर, और तालिबान के अंडर में ही यहाँ पे ओसामा बिन लादेन भी था, प्लस अलकायदा भी देखने को मिल रहा था। तो क्या हुआ, यूएस ने यहाँ पर सीधा सीधा गया, यूएस ने यहाँ पर बोला कि देखो ओसामा बिन लादेन जो है पूरी तरह से जिम्मेदार है इस 9/11 अटैक का, और अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान था उससे बोला कि ओसामा बिन लादेन को यूएस के हाथ में सौंप दो और अपनी कंट्री से जो भी यहाँ पर टेररिज्म है उसको ख़त्म कर दो, अलकायदा को ख़त्म कर दो।
ऐसा यहाँ पर यूएस ने बोला। अब तालिबान ने इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, तालिबान ने यहाँ पर कुछ नहीं बोला। तालिबान ने बोला कि देखो हमारे पास जो है कोई ओसामा बिन लादेन वगैरह है नहीं, हमारी कंट्री के अंदर नहीं है। ये सारी चीज़ें देखने को मिली थी। ठीक है, मैंने आपको बताया कि जो है ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। क्या हुआ कि जो ओसामा बिन लादेन को एक तरीके से देने को मना कर दिया तालिबान ने कि यूएस को हम लोग नहीं देंगे, ऐसा यहाँ पे देखने को मिल गया। ये सारी चीज़ें हैं। अब जब ये सारी चीज़ें हो गई तो उसके बाद यूएस ने जो है एक वॉर डिक्लेयर कर दिया अफगानिस्तान के ऊपर। अफगानिस्तान के अंदर अपने जवान भेज दिए कि हम लोग जाके हम ख़त्म करके आएंगे ओसामा बिन लादेन को खुद, अगर यहाँ पे तालिबान नहीं देगा तो हम ख़त्म करके आएंगे। साथ ही साथ जो है जो अफगानिस्तान के अंदर जो टेररिज्म है इतना बढ़ रहा है उसको भी हम ख़त्म करके आएंगे। तो यूएस ने अपने ट्रूप्स भेज दिया वहाँ पर। और इस अटैक के बाद ये आप कह सकते हो जो नेटो कोएलिशन ट्रूप्स हैं इन्होंने भी एक वॉर डिक्लेयर कर दिया अफगानिस्तान के ऊपर। यूएस ने एक तरीके से आप कह सकते हो वहाँ से जो तालिबान का पूरा का पूरा रिजाइम था, पूरा शासन था, वो पूरा ख़त्म कर दिया और वहाँ पर एक अफगानिस्तान के अंदर सरकार बना दी। ठीक है, एक सरकार बना दी, तालिबान को वहाँ से ख़त्म कर दिया, एक तरीके से जो रूल था तालिबान का वो ख़त्म कर दिया। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल गई थी। ठीक है, तो यूएस ने सब काम किया। अब देखो क्वेश्चन ये है कि यूएस आज के टाइम पर पुल बैक कर रहा है। मैंने आपको बताया कि यूएस, आपको समझ में आ गया ना, जो यूएस के ट्रूप्स हैं, जो जवान है, वो कैसे पहुंच गए अफगानिस्तान के अंदर, क्योंकि ये सारी चीज़ें क्रिएट हुई जब ओसामा बिन लादेन को अफगानिस्तान ने वापस से देने को मना करा, किसको, यूएस को, तो यूएस ने अपने ट्रूप्स जो हैं वहाँ पर भेज दिए। ठीक है, वहाँ पर सबको भेज दिए कि हम लोग खुद मार के आएंगे। तो यूएस के ट्रूप्स तो घुस गए, घुस गए। अब घुस के बाद घुसने के बाद वापस से निकल नहीं पाए, अब निकल रहे हैं बीस साल बाद। अब आप देख पाओगे रीजंस क्या है आज के टाइम पर जो निकालने का है, पुल बैक करने के पीछे का रीज़न पहला यह है, यूएस जो है कंक्लूजन पर यह आ चुका है कि देखो यहाँ पर ये अनविनेबल है, यहाँ पे जीत भी नहीं सकते और जीते भी नहीं है फिलहाल। एक तरीके से आप कह सकते हो तालिबान के अंदर, तालिबान के आगे घुटने भी टिकवा दिए हैं यूएस को। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली है और यूएस की कोई जीत यहाँ पर देखने को मिलेगी नहीं, ऐसी यहाँ पर यूएस अपने ट्रूप्स को निकाल ले गया है आज के टाइम पर। देन उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को यह मिलेगा जो यूएस एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एक रिप्रेजेंटेटिव भेजा था, अपनी एक मीटिंग हुई थी कि इसके बीच में तालिबान और अफगान गवर्नमेंट के बीच में, जो कि होस्ट करी थी पाकिस्तान ने, उसके बीच में एक रिप्रेजेंटेशन भेजा था, रिप्रेजेंटेटिव भेजा था। देखो कोशिश बहुत करी गई है कि तालिबान और अफगानिस्तान के बीच में एक शांति बनाकर रखी जा सके और उसके बाद जो यूएस वहाँ से बाहर निकल जाए, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं देखने को मिला। 2015 से लगातार कोशिश जारी है कि यूएस बाहर निकल जाए, लेकिन फाइनली अब जो बाइडन के टाइम पर यूएस बाहर निकल रहा है और बाहर निकल रहा है तो उसकी वजह से अफगानिस्तान के अंदर क्या सिनेरियो क्रिएट हो रहा है वो आप लोगों ने देख लिया। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ दोहा टॉक के बारे में। अब जो है एक दोहा टॉक हुई थी, यहाँ पर यूएस ने क्या करा, अपॉइंट किया एक स्पेशल एनवॉय को फॉर पाकिस्तान, फॉर अफगानिस्तान। ठीक है, अब यहाँ पर एक एनवॉय भी एक तरीके से अपॉइंट करे गए। अब ये दोहा के अंदर जो टॉक हुई थी, दोहा कौन सी कंट्री के अंदर है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन बताओ। ठीक है, अब क्या है, एक निगोशिएशन हुआ वहाँ पर, एक तरीके से बातचीत करवाई गई थी कि अफगानिस्तान है और साथ ही साथ जो तालिबान है दोनों के बीच में क्या होगा, आपस में लोग शांति बना के रखेंगे और यूएस अपने ट्रूप्स को, अपने जवान को वहाँ से निकाल लेगा। तो फरवरी 2020 के अंदर ये एग्रीमेंट हुआ था। अब यहाँ पर ये जो एग्रीमेंट है क्या पता था ये फॉलो होगा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर दोनों के बीच में पीस डील हो रही है। उस समय तो तालिबान ने बोल दिया कि हाँ चलो हम लोग शांति से रह लेंगे, आप लोग निकलो, ठीक है, यूएस के ट्रूप्स को निकालो। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पे बोल दी गई, लेकिन वही बात है ना कि बोलने का कुछ और और करने का कुछ और।
ऐसी चीज़ यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो दोहा टॉक यहाँ पर हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी आज के टाइम पर क्या सिनेरियो क्रिएट हो रहा है वो हम लोग देख ही पा रहे हैं। देन उसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ एग्रीमेंट वगैरह की। यूएस और तालिबान के बीच में कुछ एग्रीमेंट्स हुए थे। अब इन्होंने एग्रीमेंट साइन करे कि शांति बना के रखेंगे, एक तरीके से जो कॉन्फ्लिक्ट वगैरह है उनसे डील किया जाएगा, लेकिन ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली नहीं हैं। आज के टाइम पर भी ये देख पाओगे काफ़ी सारा बवाल क्रिएट हो रहा है, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ये आपको आर्टिकल के अंदर देखने को मिल जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर यूएस जो है एडमिनिस्ट्रेशन आज के टाइम पर उसने प्रॉमिस भी कर दिया था कि हम लोग अपने जितने भी अमेरिकन ट्रूप्स हैं अफगानिस्तान के अंदर उनको विड्रॉ कर लेंगे अफगानिस्तान से। और एक तरीके से जो विड्रॉ करना शुरू किया है वो है फर्स्ट ऑफ मई 2021 से विड्रॉ करना चालू किया है और आने वाले टाइम पर लगभग अगस्त तक जो है अपने सारे ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेगा अमेरिका, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। जो डेडलाइन है वो है 11 सितंबर 2021। ये 11 सितंबर 2021 डेडलाइन क्यों रखी गई है? क्योंकि जो साल 2000 में, क्या साल 2001 के अंदर जो अटैक हुआ था 9/11, वो भी कब हुआ था? वो भी एक तरीके से 11 सितंबर को ही हुआ था। उस वजह से यहाँ पर 11 सितंबर लास्ट डेट रखी गई है। पूरे 20 साल हो जाएंगे, तो 20 साल बाद यहाँ पर यूएस ने अपने ट्रूप्स को पूरी तरह से विड्रॉ किया है। कोशिश ये करी थी कि यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक तरीके से पीस टॉक मेंटेन हो जाए। पीस टॉक मेंटेन करने की कोशिश बहुत करी, वायलेंस कम से कम हो, ऐसी यहाँ पे सिनेरियो मेंटेन करके यूएस निकला था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और तालिबान के द्वारा यहाँ पे आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा बवाल क्रिएट किया गया और साथ ही साथ बहुत सारी जगह के ऊपर कैप्चरिंग करी गई है। और आज के टाइम पर आप समझ ही रहे होंगे क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है। और उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इंडिया ने अपने कॉन्टैक्ट बनाया तालिबान के साथ दोहा में। यहाँ पर कोशिश इंडिया ने भी करी है कि एक तरीके से अफगानिस्तान के अंदर शांति बनाई जा सके। को इंडिया जो है यहाँ पे कोशिश क्यों कर रहा है कि जो तालिबान के साथ डील किया जाए, तो इसके पीछे के आपको तीन रीजंस देखने को मिलेंगे। इंडिया यहाँ पर क्यों कोशिश कर रहा है, सबसे पहला रीज़न यह है कि आज के टाइम पर अफगानिस्तान के अंदर इंडिया की बिलियंस ऑफ रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगी, तो उस इन्वेस्टमेंट को नुकसान ना पहुँचे, उस इन्वेस्टमेंट को काफ़ी बड़ा खतरा देखने को मिल रहा है इन्हीं क्राइसिस की वजह से। तो क्या है, उस इन्वेस्टमेंट को एक प्रोटेक्शन देने के लिए क्या किया गया है, यहाँ पर इंडिया जो है ये काम कर रहा है। आप कह सकते हो कि इंडिया जो है तालिबान से डील कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा यह है कि देखो क्या है कि जो तालिबान है एक तरीके से ये पाकिस्तान के साथ ना मिल जाए और फिर उसके बाद अगर यहाँ पर मिल जाता है तो और ज़्यादा बड़ा खतरा देखने को मिलेगा। प्लस जो है अफगानिस्तान के अंदर जो आज के टाइम पर कहीं ना कहीं आपको सरकार का कंट्रोल देखने को मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर ये सिनेरियो बदल जाता है, अगर एक तरीके से तालिबान जिस प्रकार से आज के टाइम पर जो है जगह के ऊपर कब्जा कर रहा है, यानी कि पूरी तरह से तालिबान ही वहाँ पर कब्जा कर सकता है, पूरे अफगानिस्तान के ऊपर तालिबान कब्जा कर सकता है, वो इंडिया नहीं चाहता कि वो हो, ठीक है। फिर उसके बाद क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज़ हैं उनके साथ मिलकर जो है इंडिया को ही खतरा रहेगा, तो ये भी चीज़ भी इंडिया नहीं चाहता है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, इन द पास्ट इंडिया ने यहाँ पर जो एक तरीके से तालिबान के साथ इतना बातचीत करने की कोशिश करी नहीं है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है कुछ टाइम से, मतलब कोशिश यहाँ पे ऐसी रही नहीं है कि तालिबान के साथ हम लोग बातचीत करें। फिलहाल यहाँ पर करनी ज़रूरी थी किस चीज़ को लेकर, क्योंकि इंडिया का काफ़ी बड़ा इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर, तो हमें अपना इन्वेस्टमेंट बचाना है तो डेफिनेटली बातचीत करनी होगी। ऐसा जो चीज़ है वो यहाँ के साथ साथ आप कह सकते हो इस आर्टिकल के अंदर भी मेंशनड है। देन उसके बाद यहाँ पे मैंने आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताई दी हैं 2001 के अंदर क्या क्या चीज़ें क्रिएट हुई थी। उसके बाद अब हम लोग बात करते हैं अफगानिस्तान के रिगार्डिंग क्या क्या पॉसिबल सिनेरियोज हैं, क्या क्या यहाँ पर पॉसिबिलिटी हैं। तो देखो अमेरिका आज के टाइम पर विड्रॉ कर रहा है अफगानिस्तान से, तो अफगानिस्तान के जैसे यहाँ पर विड्रॉ पूरी तरह से कर लेता है अमेरिका, पूरी तरह से मतलब सारे ट्रूप्स बाहर निकल जाते हैं, तो इससे क्या होगा, तालिबान जो है यहाँ पर अपनी पावर में आ जाएगा, ऐसी चीज़ देखने को मिल सकती है। उसके बाद दूसरा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तीन सिनेरियो बहुत बेसिकली क्रिएट हो सकते हैं। पहला सिनेरियो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा कि हो सकता है पॉलिटिकल सेटलमेंट हो जाए, जो तालिबान है और अफगानिस्तान की सरकार है आपस में मिलकर बातचीत कर कर शांति से मेंटेन कर सकें, जो कि आज के टाइम पर बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। दूसरा यहाँ पर पॉसिबिलिटी यह है कि जो भी यहाँ पर तालिबान है वो अपने आप को एक्सपेंड करेगा पूरे कंट्री के अंदर, एक तरीके से एक पूरी कंट्री को आप कह सकते हो कि कैप्चरिंग करेगा। और तीसरा यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि तालिबान जो है पूरी कंट्री के ऊपर टेक ओवर कर लेगा। तो ये तीनों सिनेरियो देखने को मिलेंगे और तीनों सिनेरियो में से जो लास्ट वाला सिनेरियो है ये हमें होता हुआ नजर आ रहा है। जो तालिबान है वो पूरे अफगानिस्तान के ऊपर कैप्चरिंग करता हुआ, पूरे कंट्री को टेक ओवर करता हुआ हम लोग को नजर आएगा। ओके, आई होप आप लोग इस पूरे के पूरे क्राइसिस को अच्छे से समझ गए होंगे। काफ़ी डिटेल मैंने बताया है, 10 से 12 मिनट में आपको काफ़ी लंबी कहानी बता दी है। बहुत सारे वीडियोस अपलोडेड है 9/11 अटैक के बारे में, जो एक एक घंटे के वीडियोज़ है, मुझे नहीं पता है कि घंटे के क्यों वीडियोज़ हैं। हालांकि यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन बट जितनी जाननी चाहिए उतनी हम लोगों ने यहाँ पर समझ ली है। तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे पूरी की पूरी कहानी बताई गई है जो कि मैंने आप लोगों को बता दी, लेकिन मैंने आपको सीधे शब्दों में, प्लस आपको करना क्या है, एडिटोरियल आप पढ़ोगे, नोट्स बनाओगे तो नोट्स आपको बने बनाए मिल गए, पका पकाए खाना मिल रहा है। यहाँ पे मेरी कोशिश यही रहती है मैं आपको नोट्स जो हैं पूरे टू द पॉइंट रेडी करके दूँ। उसके बाद आप देख सकते हो पूरा सिनेरियो यहाँ पर यह देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बोला यह जा रहा है कि इंडिया को आज के टाइम पर क्या करना चाहिए, तालिबान से बातचीत करनी चाहिए। ठीक है, सोल्यूशन यह है तालिबान से बातचीत करनी ही चाहिए, अदरवाइज जो चाइना, रशिया और ईरान है ये लोग अपना एक तरीके से रोल दिखाएंगे यहाँ पर, और ये लोग रोल दिखाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर इंडिया कहीं ना कहीं पीछे रह जाएगा। इंडिया को एक तरीके से आज के टाइम पर तालिबान के साथ बातचीत करनी चाहिए। उसके पीछे का एक मेन रीज़न आपको क्या देखने को मिलेगा, इंडिया का जो बिलियंस ऑफ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट है वो देखने को मिलेगा। प्लस जो है हमारी नेबर कंट्री भी है, हम लोग करना भी चाहिए, हम लोग चाहते भी हैं वहाँ पे वहाँ की सरकार ही मेंटेन रहे, वो उसके लिए भी हम लोग को ये सारी चीज़ें करनी ही चाहिए, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। और बाकी चीज़ें मैंने आप लोग को इस आर्टिकल के रिगार्डिंग अच्छे से समझाई दी हैं, आई होप आप इसको लंबे समय तक याद रखोगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल चर्चा ये करता है हिमाचल प्रदेश के अंदर आज के टाइम पर काफ़ी बड़ी ट्रेजेडी आपको देखने को मिलेगी, और वो ट्रेजेडी क्रिएट ये हुई है कि वहाँ पे लैंडस्लिप देखने को मिला है। अब इस लैंडस्लिप की वजह से लगभग 9 टूरिस्ट की डेथ हो गई है। एक बोल्डर, बहुत बड़ा सा पत्थर जो है चट्टान से गिर कर आया, वैन के ऊपर गिर गया, उसके अंदर बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई है, ऐसी चीज़ें देखने को मिली। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि देखो एक तरफ ये लैंडस्लाइड्स देखने को मिल रही हैं हिमाचल के अंदर, उसके बाद दूसरी तरफ महाराष्ट्र के अंदर फ्लड की वजह से, बाढ़ की वजह से काफ़ी सारी लैंडस्लाइड हुई हैं, वहाँ पर भी बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है इस लैंडस्लाइड की वजह से। तो जो लैंडस्लाइड है इसकी वजह से बहुत सारी डेथ भारत के अंदर होती रहती है। बट इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये है कि आप लोगों को यहाँ पर जानना ये लैंडस्लिप है क्या। ये आर्टिकल आपका UPSC GS paper 1 geography के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में हम लोगों ने देखा यह है हैवी रेन की वजह से, भारी भरकम बारिश की वजह से, प्लस और भी बहुत सारे कारण हैं उनकी वजह से जो लैंडस्लाइड है, नंबर ऑफ लैंडस्लाइड्स देखने को मिली हैं भारत के अंदर। क्वेश्चन यह है कि लैंडस्लाइड एग्जैक्टली होती क्या है? तो बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, landslide is defined as the movement of mass of rock, debris और अर्थ स्लोप डाउनवर्ड। मतलब कि मान लो ये पहाड़ है, ये चट्टान है, इसकी यहाँ पे पहाड़ इस प्रकार से होता नहीं है, मैंने यहाँ पर सिर्फ ड्राइंग बना रखी है। तो ये एक तरीके से डेब्रिस की जो चट्टान है क्या होगी, ये चटक कर या टूट कर नीचे गिर जाएगी, उसको हम लोग लैंडस्लाइड बोलते हैं। ये टूट कर नीचे गिरना नहीं, एक तरीके से नीचे खिसक जाएगी, स्लाइड हो जाएगी, ठीक है, तो इसको हम लोग लैंडस्लाइड बोलते हैं। तो ये सिंपल सा शब्दों में यही है, नीचे से ग्रेविटी की फोर्स भी लग रही है, उसकी वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है, ये लैंडस्लाइड देखने को मिल रही है। अब क्वेश्चन ये है, ये जो लैंडस्लाइड है ये ड्यू टू ग्रेविटी हो रही है, बिल्कुल। अब यहाँ पर लैंडस्लाइड के पीछे जो ये हो रहा है, इसके पीछे तीन मेजर फैक्टर्स देखने को मिलते हैं। अब ये तीनों ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट है, जो तीन मेजर फैक्टर्स है उसके अंदर एक आता है जियोलॉजी, दूसरा मॉर्फोलॉजी और तीसरा है ह्यूमन एक्टिविटी। ह्यूमन एक्टिविटी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, प्लस इसमें नेचुरल डिजास्टर्स भी ऐड कर लो, जैसे रेन वगैरह भी हैं, तो इसकी वजह से भी ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। पहले हम सब लोग समझेंगे ये जियोलॉजी जो फैक्टर है जिसकी वजह से लैंडस्लाइड देखने को मिल रही है, ये फैक्टर क्या है। तो कोई भी अर्थ, मान लो जैसे मैंने आपको बताया, ये यहाँ पे कोई रॉक है, रॉक ये कमज़ोर हो चुकी है, कमज़ोर हो चुकी है, चटक चुकी है, टूट चुकी है, उसके बाद ये खिसक जाएगी, ठीक है। कमज़ोर होना, वीक मतलब फ्रैक्चर्ड होना, उसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं जियोलॉजी। अब इसी प्रोसेस की वजह से होता क्या है, वो लैंडस्लाइड देखने को मिल जाती है क्योंकि वो वीक और फ्रैक्चर्ड हो चुकी है। उसके बाद आता है कॉन्सेप्ट मॉर्फोलॉजी का। अब मॉर्फोलॉजी रेफर ये करता है कि मान लो कोई भी वेजिटेशन है, यहाँ पे मैंने आपको बताया ये पर्टिकुलर एरिया है, यहाँ पर अच्छी तरीके से कोई वेजिटेशन बना पड़ा है, हरियाली है पूरी तरह से, वहाँ पे पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे बढ़िया तरीके से। अब होता क्या है, जब पेड़ है, ठीक है, कोई पेड़ है तो पेड़ की जो रूट्स है ना वो क्या करती हैं, सॉइल को जकड़े रखती हैं, यानी लैंडस्लाइड वगैरह होने के बहुत कम चांसेस है। लेकिन आप जब वेजिटेशन को ख़त्म कर दोगे, पेड़ों को उखाड़ दोगे, वहाँ से आप पूरी तरीके से चीज़ों को ख़त्म कर रहे हो, साफ़ कर रहे हो, और आप कह सकते हो इन सब चीज़ों की वजह से भी क्या होता है, लैंडस्लाइड क्रिएट हो जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं मॉर्फोलॉजी। क्या होता है, कोई वेजिटेशन हो गई, उसके अंदर आग लग गई है उसकी वजह से, या फिर वहाँ पे सूखा पड़ गया है उसकी वजह से भी ये लैंडस्लाइड देखने को मिल जाती है। देन उसके बाद यहाँ पर तीसरा एक्टिविटी है ह्यूमन एक्टिविटी। अब यहाँ पे मानव का भी बहुत बड़ा रोल है इसके अंदर। क्या है, हम लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जैसे कि हिमाचल प्रदेश के अंदर देखने को मिला है, लगातार कंस्ट्रक्शन करा जाता है हिली एरियाज़ के अंदर, लगातार कंस्ट्रक्शन करा जाता है ऐसे एरियाज़ में, एग्रीकल्चर आप करने की वहाँ पे कोशिश कर रहे हो, तो उन सब चीज़ों की वजह से भी क्या है, लैंडस्लाइड देखने को मिल जाती है। तो ह्यूमन एक्टिविटी भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, और आप कह सकते हो आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा जो लैंडस्लाइड्स है वो ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से ही देखने को मिल जाती है। उसके बाद क्वेश्चन ये है कि कौन-कौन से रीजन है, कौन-कौन सी जगह हैं जहां पर ये लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो रीजन वाइज बात करें, खासकर पहले हम कॉन्टिनेंट वाइज बात करते हैं, तो एशिया जो है, एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा जो डैमेज हुआ है, नुकसान हुआ है लैंडस्लाइड की वजह से, वो एशिया के अंदर होता है।
उसके बाद साउथ एशियन नेशन, उसके अंदर बात करें तो इंडिया जो है सबसे ज़्यादा वोस्ट अफेक्टेड है, जहां पर लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा होती हैं, सबसे ज़्यादा मौतें भी होती हैं, प्लस सबसे ज़्यादा नुकसान भी होता है। क्वेश्चन ये है, क्या हम लोग इन लैंडस्लाइड्स को रोक सकते हैं? बिल्कुल रोक सकते हैं। सबसे पहला काम आपको करना ये होगा, जो भी कंस्ट्रक्शन है उसके ऊपर आपको रिस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ेंगे, कहीं ना कहीं रोक लगानी पड़ेगी। जो भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, डैम्स बनाए जा रहे हैं या और भी चीज़ें बनाई जा रही हैं, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं, तो उसकी वजह से लैंडस्लाइड देखने को मिलती है। तो ये जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है उसके ऊपर आपको रोक लगानी होगी, जिसकी वजह से आप लैंडस्लाइड के ऊपर कहीं ना कहीं कंट्रोल पा पाओगे। उसके बाद जो एग्रीकल्चर है उसको आपको कम से कम करना पड़ेगा। वैली वाले एरियाज़ हैं, वैली पर आप लोग एग्रीकल्चर कर रहे हो, वहाँ पर एग्रीकल्चर करने की लायक बिल्कुल जगह नहीं है, तो वहाँ पर उसको आपको कम से कम करना होगा, जितना आप कम कर सकते हो, तो वो भी कहीं ना कहीं एक प्रोटेक्शन रहेगा टुवर्ड्स the landslide. उसके बाद आप कह सकते हो कि जो आज के टाइम पर जो भी एरियाज़ है, खासकर मैंने आपको बताया बहुत सारे एरियाज़ जहाँ पे लैंडस्लाइड हो रहा है, जो बहुत सारे मास रॉक हैं, डेब्रिस हैं, तो हो क्या रहा है वहाँ पे बहुत बड़ा सेटलमेंट देखने को मिल रहा है, बहुत सारे लोग रहने जा रहे हैं, ठीक है। जो लार्ज सेटलमेंट्स है वो लगातार डेवलप होता हुआ नजर आएगा और वो इतने खतरनाक जोन्स के अंदर आते हैं वाले एरियाज़, ठीक है। अब क्या है कि उन चीज़ों के ऊपर भी आपको कंट्रोल रखना होगा। ये जो डेवलपमेंट है या फिर जो लार्ज सेटलमेंट्स हो रहे हैं उसको आपको कम से कम करना होगा वहाँ से, तो ताकि जो है इस लैंडस्लाइड को हम लोग रोक सकें। उसके बाद एक सबसे बड़ा बहुत बड़ा यहाँ पर फीचर यह है कि आपको जो एफोरेस्टेशन प्रोग्राम है वो चलाने पड़ेंगे ताकि लैंडस्लाइड को हम कम कर सकें। अब ये एफोरेस्टेशन क्या होता है? एफोरेस्टेशन मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ को लगाना और डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ को काटना। तो एफोरेस्टेशन होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए जाएंगे तो क्या होगा, पेड़ बड़े होंगे और जो उनकी जड़ें हैं वो क्या करेंगी, सॉइल को कैप्चर करके रखेंगी, लैंड को कैप्चर करके रखेंगी ज़्यादा दूर तक। इससे क्या होगा, लैंडस्लाइड होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम होगी। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोगों को फार्मिंग करनी है तो टेरेस फार्मिंग को एंकरेज किया जा सकता है। टेरेस फार्मिंग आप कर सकते हो, ठीक है। जो छत पे एक तरीके प्रकार से की जाती है वो अलग ही प्रोसेस होता है उसका, तो वो आप लोग कंडक्ट कर सकते हो। उसके माध्यम से आप लोगों को नुकसान भी नहीं होगा, प्लस लैंडस्लाइड के ऊपर भी थोड़ा बहुत काबू पा लिया जाएगा। ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। अब यहाँ पे लास्ट जो आर्टिकल है ये वाला, इसके ऊपर अभी काफ़ी सारी रिसर्च करने की ज़रूरत है, ठीक है। अभी क्या है, ये वाला आर्टिकल इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन यहाँ पे क्या है ना, इस आर्टिकल के अंदर बहुत सारी चीज़ें नहीं है, ठीक है। बहुत मतलब आर्टिकल बहुत ज़्यादा लैक करता है। तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें बेसिक से समझनी होगी, तो इसके ऊपर बहुत सारी रिसर्च की ज़रूरत है। अब मुझे मॉर्निंग में वीडियो अपलोड करना था तो मैं अच्छे से पूरा का पूरा रिसर्च कर नहीं पाया हूँ इसके ऊपर, तो यहाँ पे मुझे पूरी तरीके से रिसर्च करनी है। देन क्योंकि ज़्यादा आर्टिकल्स इसके ऊपर आपको देखने को मिलेंगे नहीं, बहुत कम ही आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं इसके रिगार्डिंग, तो मैं इसके रिगार्डिंग अच्छे से थोड़ा बहुत समझ कर, ठीक है, मैं खुद समझ कर अच्छे से उसके बाद मैं आपको ये बताता हूँ एग्जैक्टली है क्या है, ठीक है। कल इस बारे में डिस्कस करते हैं। ये मत कहना कि आप हमेशा ऐसे करते हो, बिल्कुल नहीं। हमेशा अगर यहाँ पे ऐसा किया जा रहा है किसी आर्टिकल को लेकर तो वो अच्छे के लिए किया जा रहा है। मैं ऊपर ऊपर से बता दूँ, बता सकता हूँ ऊपर ऊपर से ये इमिग्रेशन क्या है, ये बिल क्या है, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है। अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए वेट कर लो। वीडियो आप देख ही रहे हो, कल का वीडियो देख लेना, उसके अंदर एक आर्टिकल ऐड हो जाएगा उसी समय के अंदर, तो उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ पिछले जितने भी आर्टिकल्स हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग बोल देते हैं कि पिछले आर्टिकल्स कवर नहीं करे गए हैं, मैंने सारे आर्टिकल्स कवर कर दिए हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा कि जिस, जिस दिन हमारा वीडियो थोड़ा सा ख़राब हुआ था, शायद कॉपीराइट क्लेम आया था, उस दिन जो हमारी स्लाइड थी उस स्लाइड के अंदर मैंने स्लाइड्स बनाई थी और वहाँ पर मैंने सारे जो पुराने आर्टिकल्स थे, लगभग दो आर्टिकल हमारे मिस चल रहे थे, वो मैंने कवर कर लिए थे। तो आर्टिकल्स यहाँ पे कुछ भी नहीं छूटता है, मुझे पता है क्या कवर करना है, क्या ज़रूरी है, तो मैं यहाँ पर डेफिनेटली कवर करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आपको थोड़ा सा अपना पेशेंस रखना होगा इस आर्टिकल को समझने के लिए, ठीक है। नाउ इसके साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। अभी यहाँ पे मज़ा ले लिया आर्टिकल का अच्छे से, यहाँ पे नोट्स वगैरह जितने भी दिए हैं आप लोग उसको एंजॉय करो। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।